आज की न्यूज़ है, आप लोगों को पता नहीं अभी तक पता चला होगा या नहीं, Salman Khan के वुड बी किलर्स पकड़े गए। अब वुड बी किलर्स इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आ, बहुत लोगों के कातिल पकड़े नहीं जाते ना काम करने के बाद भी, और क्योंकि अभी जांच सीबीआई के पास चली गई है तो लोगों की इतनी बुरी फटी पड़ी है कि कुछ चीज़ें प्लान करने में हड़बड़ा रहे हैं। और मुझे ये कहीं ना कहीं से विक्टिम कार्ड की बहुत बड़ी बू आ रही है। अब कैसे, आप इसके पीछे की थ्योरी समझिए, मेरी अपनी थ्योरी है। सीबीआई के पास आज के आज केस जाता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, और Salman Khan का नाम डे वन से उछाला जा रहा है कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं सॉफ्ट कॉर्नर्स में कि हो सकता है पंचोली के मामले में जो दिशा के साथ हुआ उसके बाद वगैरह वगैरह वगैरह। और अचानक से आज निकल के आता है कि चार से छः लोग पकड़े जाते हैं जो प्लान कर रहे थे Salman Khan को मारने के लिए, क्योंकि Salman Khan ने कुछ साल, काफ़ी साल पहले ब्लैक बक, दो ब्लैक बक को मारा था, जिसमें जो बिश्नोई था, Lawrence Bishnoi, जो आज के डेट में जेल में है, उसके कहने पे चार से छः लोग, समझिए वो जेल से कर रहा है, चार से छः लोग Salman Khan के घर की recce करते हैं, Bandra के घर की, और दो दिन रहते हैं, आ, प्लान करते हैं मारने की, मार नहीं पाते हैं, हरियाणा में पकड़े जाते हैं, हरियाणा पुलिस पकड़ लेती है। अब देखिए यहाँ पे कितनी बड़ी इफिशियंसी है हरियाणा पुलिस की कि किसी के कातिल को पकड़ लिया, वुड बी कातिल को, कातिल नहीं बोलूँगा, पकड़ लिया। अब तो पकड़े गए हैं तो उगलेंगे भी और जो भी कानूनी कार्रवाई होगी वो होगी, और अगर गलत साबित हुआ तो आगे पता ही चलेगा कि प्लानिंग थी या फिर प्लानिंग की भी प्लानिंग थी, समझे आप। ये सब एक क्रिएटेड, एक इल्यूजन क्रिएट किया गया ताकि अब जब जांच हो तो Salman Khan को एक विक्टिम की तरह दिखाया जाए, पपी फेस बना के, ओ मैं तो खुद न मरने वाला था, मेरे लिए तो खुद sharpshooter भेजे गए थे, मैं तो इतना इनोसेंट एक्टर हूँ, मैं इतना इनोसेंट ह्यूमन बीइंग हूँ जो बीइंग ह्यूमन चलाता है लोगों की मदद करने के लिए। मैं दोनों तरफ किताबें खुली रखता हूँ। ये एक कॉन्स्पिरेसी भी हो सकती है सच में Salman Khan को मारने के लिए, या ये Salman Khan के ग्रुप के द्वारा एक प्लानिंग भी हो सकती है कि Salman Khan को बचाया जाए सीबीआई के रेडार से, तो इनको खुद ही किसी के रेडार में ला के रख देते हैं। खैर अब देखते हैं, अब जांच का मुद्दा है, आगे पता चलेगा। और अगर सच में कुछ ऐसा है तो हरियाणा पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया और Mumbai पुलिस को शर्म से डूब मरना चाहिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.
Hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो।
Legacies, family, wait and see, look like a panda.
ना शेर बन सको तो share करो, दबा के शेयर करो।